दोस्तों, आज की video में हम control valve से रिलेटेड एक प्रॉब्लम को डिस्कस करने वाले हैं जो आपको भी कभी ना कभी फेस करनी पड़ सकती है। हमारे एक फ्रेंड ने भी इस प्रॉब्लम को कमेंट में पूछा है। कभी-कभी control valve PLC DCS से ऑपरेट कराने पर एक परसेंटेज के बाद ओपन नहीं होता है। अगर आप पीएलसी से मैनुअल मोड में ऑपरेट कराएंगे तो 100% ऑपरेट होगा। वाल्व को फील्ड में एयर देकर ऑपरेट कराते हैं तब भी फुली ऑपरेट होता है। तो आप सोच में पड़ जाते हैं कि क्या किया जाए, इसको कैसे सॉल्व किया जाए इस प्रॉब्लम को। तो इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है, आइए इसको देखते हैं। दोस्तों, इसका एक रीज़न ये हो सकता है कि पीएलसी स्काडा से वाल्व की मैक्सिमम ओपनिंग सेट हो। तो इसको एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। मान लीजिए किसी control valve की 35% मैक्सिमम ओपनिंग सेट है तो वाल्व ऑटो मोड में 35% या जितना भी मैक्सिमम परसेंटेज सेट किया हुआ है उससे ज़्यादा ओपन नहीं होगा। दोस्तों, कभी-कभी प्रेशर टेम्परेचर कंट्रोल करते समय किसी वाल्व की मैक्सिमम ओपनिंग सेट कर दी जाती है, जिससे कि प्रेशर या टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ना बढ़ जाए। तो ये एक रीज़न था इसका। इसके अलावा कोई और रीज़न हो तो आप भी बताएं दोस्तों। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की video. Thanks for watching the video. ये video आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा इस video को शेयर कीजिए। video पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए। instrumentation की इंग्लिश वीडियोज़ के लिए आज ही हमारे English channel engineering study English को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching the video.